Redmi के Note 10 Pro और Pro Max डिवाइस के लिए यहाँ पे HorizenDroid का एक लेटेस्ट अपडेट आ चुका है, जहाँ पे ओवरऑल काफ़ी सही कस्टमाइजेशन आपको देखने को मिलते हैं और पिक्सल के कंपैरिजन में यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा फील होता है जब आप इसे यूज करते हो, क्योंकि यहाँ पे स्मूथनेस आपको बेटर देखने को मिलती है। और आज के इस वीडियो में बताऊंगा क्या कस्टमाइजेशन, क्या परफॉर्मेंस और क्या क्या सेटिंग्स मिलती है, जिससे आप डिसाइड कर पाओगे इसे डालना है या फिर टाटा बाय बाय करके आपको पिक्सल पे ही स्टे करना है। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे जो वॉलपेपर है ना, इसका सिस्टम डिफ़ॉल्ट है, जो कि मुझे रियली में काफ़ी अच्छा लगा। और यहाँ पे देखो अनलॉकिंग के सामने कैसा एनिमेशन आपको नज़र आता है, ये देख सकते हो। जैसे मैं अनलॉक करूँगा तो आपने देखा ये चीज़ भाई काफ़ी डिफरेंट लगा मुझे, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है, जो कि आपको सही लगने वाला है। और यहाँ पे अनलॉकिंग के टाइम जो साउंड आता है या लॉकिंग के टाइम पे ना, ये थोड़ा ओल्ड एंड्रॉयड जैसा फील देता है, क्योंकि कुछ रोम में आपने ये साउंड सुना होगा जो कि अभी सुनाई नहीं दे रहा है, लेकिन जब आप यूज करोगे तो फील होगा। और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लाइटर रहता है, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे फास्ट देखने को मिलता है पिक्सल के कंपैरिजन में। यहाँ पे जब आप स्लाइड करोगे पिक्सल में तो आपको हल्का फुल्का जिटर या लैग देखने को मिल सकता है, बट यहाँ पे नहीं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, जिसकी वजह से काफ़ी सही तरीके से परफॉर्म करता है इस डिवाइस के अंदर। वहीं पे हम बात करें अबाउट सेशन की, तो आपको देखने को मिल जाता है इस तरीके से कैटेगरी बना दी गई है इस बार के अंदर, जहाँ पे एंड्रॉयड 15 में आपको ये 5.3 का ऑफिशियल अपडेट देखने को मिल जाता है। हमारे मेंटेनर का नेम है 5 मैक, आपको यहाँ पे एंड्रॉयड सिक्योरिटी अपडेट है, 19 का बिल्ड है और यहाँ पे कर्नल वगैरह देख सकते हो, लिनक्स आपको इन्फोर्सिंग दिखाई देता है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा सेटिंग जो कि हम बाद में देखेंगे, पहले बॉटम की ओर चलते हैं, जहाँ पे पासवर्ड, एक्सेसिबिलिटी और फेस अनलॉक वगैरह के सेटिंग्स मिल जाते हैं, जो कि आपके प्रॉपर काम करते हैं, जिनमें आपको कोई दिक्कत नहीं आता। प्राइवेट स्पेस वगैरह है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है हाइड डेवलपर स्टेटस का ऑप्शन, हाइड कैप्चर स्टेटस वगैरह, और यहाँ पे डिवाइस आपका एनक्रिप्टेड रहता है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको मिलता है सिस्टम, जहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है यूजर, डिवाइस का डायग्नोसिस का ऑप्शन, और ज़्यादा कुछ यहाँ पे नहीं दिया गया। वहीं पे बात करें वॉलपेपर स्टाइल्स की, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है वही सिंगल वॉलपेपर, बाकी एक्स्ट्रा नहीं दिया गया। शॉर्टकट्स वगैरह और आइकन वगैरह कस्टमाइजेशन यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। बाकी क्लॉक्स वगैरह में आपको ये लुक देखने को मिल जाता है, जो कि एक्स्ट्रा यहाँ पे ऐड किया गया है, जो कि अच्छा लगा। वहीं पे बात करें आगे ऑप्शंस की, तो मोड्स जो कि कॉमन हो चुका है, साउंड के प्रोफाइल पे आपको देखने को मिल जाता है पर ऐप वॉल्यूम कंट्रोल वगैरह, टैप टू बैकअप वगैरह के ऑप्शन आपको मिलते हैं। नोटिफिकेशन के अंदर यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन कूल डाउन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि आज के टाइम में कॉमन हो चुका है, और बाकी वही सारे बेसिक सेटिंग आपको मिलती है। डिस्प्ले के अंदर ऑटो ब्राइटनेस आपको प्रॉपर काम करता है, कोई दिक्कत नहीं आता, तो आपको यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला इसे यूज करते हुए। और मैं थोड़ा सा ब्राइटनेस को मेंटेन कर लेता हूँ ताकि ठीक से दिखाई दे, ज़्यादा ओवर शार्प ना हो। Tap to wake up, tap to sleep, accidental wake up वगैरह ये सारे काम करते हैं। डिस्प्ले कट का ऑप्शन आपको मिल जाता है, एच डी आर डिस्प्ले का भी ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है।
बाकी कलर वगैरह है, लाइव डिस्प्ले वगैरह ये आपके काम करते हैं और प्योर ब्लैक का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो कि बहुत सारे लोग इसे प्रीफर करते हैं। वहीं पे एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन की बात करें तो अबाउट में हमारे मेंटेनर इनका सपोर्ट वगैरह का ऑप्शन आपको मिल जाता है। क्विक सेटिंग के अंदर यहाँ पे हेडर इमेज जो कि मैंने यहाँ पे सेट कर रखा है, जैसे कि आप देख पा रहे हो, और इसे ऐड करने के बाद कोई भी लैग देखने को नहीं मिलता, ये चीज़ अच्छी बात है। यहाँ पे animation, data usage, brightness percentage का ऑप्शन आपको मिल जाता है। स्टेटस बार के अंदर यहाँ पे कुछ अलग एनिमेशन ऐड किया गया है जो कि देखने में अच्छा लगा, क्योंकि पहले वाले अपडेट में ये सारी चीज़ें नहीं थी। बाकी स्टेटस बार कस्टम का ऑप्शन मिलता है, क्योंकि bold down, network traffic, system icon वगैरह, क्लॉक के सेटिंग, बैटरी के अंदर आपको आईफोन वाला आई ओ एस फिफ्टीन सिक्सटीन का ऑप्शन भी ऐड किया गया है। बाकी ऑटो ब्राइटनेस, ब्राइटनेस स्लाइडर और फोर जी वगैरह के आइकन आपको मिलते हैं। यहाँ पे लोगो कस्टमाइजेशन दिया गया है, बैकग्राउंड चिप है, यहाँ पे ब्लूटूथ स्टेटस बार है, नोटिफिकेशन काउंटर वगैरह और यहाँ पे स्क्रीन प्रोजेक्ट वगैरह का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको मिल जाता है सर्च बार स्टाइल कैसा चाहिए, बाकी यहाँ पे ऑफ एनिमेशंस वगैरह आपको मिल जाता है। नोटिफिकेशन के अंदर आपको एज लाइट का ऑप्शन मिल जाता है, नोटिफिकेशन काउंटर, हैंड्स अप और कॉम्पैक्ट का भी ऑप्शन आपको मिलता है। लॉक स्क्रीन के अंदर यहाँ पे रिफर, बैटरी इन्फो वगैरह, मिसलेनियस के अंदर यहाँ पे गेम स्पेस है, बटन के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। बाकी बटन के अंदर आते हैं तो यहाँ पे वो बटन के ऑप्शंस वगैरह देखने को मिल जाते हैं, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। कॉमन से बेसिक से ऑप्शंस आपको मिलते हैं। जेस्चर्स का ऑप्शन दिया गया है, जो कि ये हमें मोस्टली सिस्टम के अंदर देखने को मिलता है अबाउट के पास, बट यहाँ पे अलग कस्टमाइजेशन में डाला गया है। बाकी यहाँ पे गेमिंग से रिलेटेड बैकग्राउंड किल प्रोसेस वगैरह है, ऐप डाउनग्रेड का ऑप्शन मिल जाता है, इग्नोर विंडो सिक्योर फ्लैग है और बाकी यहाँ पे अल्टीमेट फोटो स्टोरेज और साथ साथ डिवाइस इंक्रिप्शन वाला भी ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देता है स्टोरेज से रिलेटेड, जो कि अच्छी बात है। यहाँ पे जितने भी सेटिंग दिए गए हैं ये सारे काम करते हैं, इसमें आपको दिक्कत नहीं आती। और कस्टमाइजेशन इस बार काफ़ी ज़्यादा बेटर हुआ है पिछले वाले अपडेट के कंपैरिजन में, जो कि मुझे पसंद आया। और स्मूथनेस रियली में मुझे फील हुआ है बेटर पिक्सल के कंपैरिजन में, क्योंकि यहाँ पे हल्का हल्का स्टटर थोड़ा ज़्यादा दिखाई देता है इस रोम के कंपैरिजन में, बट यहाँ पे काफ़ी हद तक इंप्रूव फील होता है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लाइटर हमें है जो दिखाई देता है। वहीं पे बात करें इसके टेस्ट रिजल्ट वगैरह की, क्या कुछ कैसे देखने को मिलता है। और हाँ, यहाँ पे डायलर दिया गया है डिफरेंट, जिसकी वजह से कॉल रिकॉर्डिंग का बेनिफिट आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो ये सारे बेनिफिट आप यहाँ पे ले सकते हो इस रोम को यूज करते टाइम, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बाकी यहाँ पे क्लियर ऑल, लॉक, स्प्लिट वगैरह के भी ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। सिस्टम लॉन्चर की बात करें तो यहाँ पे आपको डिफरेंट लॉन्चर देखने को मिलता है, जहाँ पे कई सारे कस्टमाइजेशन दिए गए हैं, जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो अगर आप इनका यूज करना चाहते हो तो। अदरवाइज जैसा है वैसे आप इसे छोड़ सकते हो। और साथ ही साथ यहाँ पे हम बात करें टेस्ट रिजल्ट की, तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। और हाँ, यहाँ पे आपको इसका सिस्टम डिफ़ॉल्ट कैमरा देखने को मिल जाता है, जो कि आपको हाइपर ओएस और MIUI के साथ देखने को मिला था। तो ये आपका प्रॉपर काम करता है, इसमें आपको दिक्कत नहीं आती। तो जब भी आप इसे इंस्टॉल करोगे तो कुछ इतने ही सिस्टम डिफॉल्ट एप्लीकेशन मिलते हैं, इसलिए मैंने कहा ये काफ़ी ज़्यादा लाइटर रहता है, जो कि अच्छी बात है। और वाइपर फोर एफ एक्स भी दिया गया है, जो कि ऑडियो आउटपुट के लिए काफ़ी बेहतरीन ऑप्शन रहता है, बट आपको इसे कस्टमाइज करना आना चाहिए।
ये हमारा नॉर्मल अनटूटू स्कोर जो कि रियली में काफ़ी ज़्यादा बेटर मैं कहूँगा कि है। और यहाँ पे टेम्परेचर भी ज़्यादा नहीं गेन किया जो कि ओनली ऑन थर्टी एट है भाई। ऐसे कैसे यार इतना ज़्यादा कम टेम्परेचर, क्योंकि अदर फ़ोन तो इसे ईजिली है जो 45, 48, 49 तक टच कर देते हैं। बट सेम टाइमिंग पे मैंने दोनों को टेस्ट किया था एफ सिक्स को साथ में और टेन प्रो को, और यहाँ पे आप देखो टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा अंडर है जो कि भाई अच्छा लगा। कोई भी मैंने फ़ैन वैन नॉर्मल चालू था, एसी वगैरह कूलर वगैरह कुछ भी नहीं रखा, ना ही फ्रिज में डाला, कुछ भी नहीं किया था ऐसा। वहीं पे आप देख सकते हो गीकबेंच में सिंगल काफ़ी अच्छा है, मल्टी थोड़ा सा डाउन साइड है, लेकिन उम्मीद है कि ये वन डे के बाद और इंप्रूव हो जाएगा। वहीं पे बैटरी ड्रॉप जो कि 74 के बाद मॉर्निंग में आता है 73, जहाँ पे आप देख पाओगे कि भाई यहाँ पे बैटरी ड्रॉप बहुत ही कम देखने को मिला है, ओनली ऑन वन परसेंट का। और साथ साथ यहाँ पे ये है हमारा सी पी टोटल जो कि एक लाख संतानवे हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे एक लाख चौवन हज़ार है, जो कि ओवरऑल मैं कहूँगा कि अच्छा खासा है। और ये सब टेस्टिंग भाई मॉर्निंग के टाइम में मैंने किया था, फ़ैन चालू था उस समय। उसके बाद मैंने दोबारा चेक किया प्रोफाइल से थोड़ा सा बूस्ट करने के बाद, जो कि मैं आपको दिखाता हूँ किधर गया हमारा बूस्ट वाला, आई थिंक यही है। तो कुछ खास डिफरेंस मुझे देखने को नहीं मिला। देख सकते हो यहाँ पे हल्का सा चेंज और यहाँ पे हल्का चेंज है। वैसे कैमरा वगैरह हमारा है जो काम कर रहा है, नो इशूज, डिवाइस सर्टिफाइड आपको मिल जाता है, बैंकिंग ऐप आप यूज कर पाओगे और बाकी चीज़ें भी वर्किंग है। फोटो स्टोरेज अनलॉक मिल जाता है यहाँ पे। साथ साथ गेमिंग के अंदर आपको यहाँ पे एक्सट्रीम प्लस और अल्ट्रा एक्सट्रीम का सेटिंग मिलता है क्योंकि ये अनलॉक किया गया है। बाकी आपको पता ही है किस टाइप का आपको जो यहाँ पे रियली में मिलता है काम करने लायक सेटिंग्स वगैरह। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती है इस रोम की तरफ से और ये मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है। बट यहाँ पे आप देखो वॉल्यूम के साथ इस तरीके से डॉट डॉट दिया गया है, इन सभी डॉट के ऊपर एक एक वाइब्रेट रहता ना इन ऐड किया हुआ, तो यार मज़ा आ जाता। बट उम्मीद है कि आने वाले टाइम में ये चीज़ भी हो जाएगी। बट अभी के लिए मैं कहूँगा कि रोम अच्छा है, आप ट्राई कर सकते हो। अगर आपको स्मूथनेस चाहिए, बैटरी का अच्छा चाहिए और परफॉर्मेंस भी चाहिए तो ये काफ़ी सही है। क्योंकि कुछ लोगों का ओपिनियन यही आ रहा है कि इस रोम में आपको बैटरी काफ़ी सही मिलता है, कस्टमाइजेशन भी बेटर है पिक्सल के कंपेरिजन में। अब रही बात डालना कैसे, तो सिंपल आपको टीलर पर जाना है, अपना एफ डब्ल्यू फ्लैश करना है, अपने डिवाइस का लेटेस्ट वाला रीजन वाला, और इस रोम को और फॉर्मेट एंड रिबूट कर देना है। आप ये काम ऑरेंज फॉक्स को डाल के भी कर सकते हो या फिर टी डब्ल्यू को भी, लेकिन लेटेस्ट वाला ही रिकवरी यूज करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और लास्ट में इंस्टॉलेशन में ऐड कर दे रहा हूँ, देख लेना, समझ लेना और फॉलो कर लेना। फोन के ऑफ होते ही power turn and volume down को लॉन्ग प्रेस करना है, जिससे आपका फोन फास्टबूट लोगो शो कर देगा। अब आपको अपने फोन को पीसी से कनेक्ट करना है, सारे इंपॉर्टेंट फाइलें रिक्वायर्ड जो भी है उसे आपको प्लेटफॉर्म टूल के अंदर मूव कर लेना है और सीएमडी कमांड को ओपन करना है। सीएमडी कमांड जैसे ही ओपन होता है, आपको या तो पहले ड्राइवर चेक करने के लिए कमांड रन कर देना है या फिर direct T dollar P orange fox installation का जो भी आपका सपोर्टेड कमांड है वो आपको टाइप करना है और अपना T dollar P orange fox का इमेज फाइल को ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है और फ्लैश कर देना है। जो भी रिक्वायर्ड रिकवरी रहेगा वही यूज करना है। उसके बाद कमांड डालना है रिबूट टू रिकवरी का, जिससे आपका फ़ोन रिबूट कर जाएगा रिकवरी के अंदर। और अब रिकवरी से आपको ब्राउज करना है क्या, आपकी सपोर्टेड फाइल को वन बाय वन करके सेलेक्ट करते जाओ, फ्लैश करते जाओ।
और मे बी अगर फ्लैशिंग के दौरान कोई भी एरर आता है तो ऐसे में रिबूट टू रिकवरी करो और रोम को फिर से रीफ्लैश कर लो। और रिबूट टू रिकवरी के टाइम पे मे बी आपका है जो टी डब्ल्यू आर पी या ऑरेंज फॉक्स रिप्लेस होकर डिफरेंट रिकवरी शो कर सकता है। तो वैसे कंडीशन में आप क्या कर सकते हो कि उस रोम को नए रिकवरी के साथ दोबारा रिफ्लैश कर दो। अगर रिफ्लैश प्रॉपर हो चुका है तो आप डायरेक्ट फॉर्मेट करके रिबूट कर लो, आपका जो भी ओएस है वो बूट कर जाएगा विदाउट किसी इशूज के। और ये जो स्टेप मैंने आपको बताया है ये सेम फॉलो कर सकते हो आप अपने हाइपर ओएस को फ्लैश करने के लिए, ए ओ एस पी वाले किसी भी रोम को फ्लैश करने के लिए, सेम चीज़ें यहाँ पे होगी। बस आपको ध्यान रखना है कि जो भी फ्लैश कर रहे हो वो प्रॉपर फ्लैश हो जाए, कोई भी एरर ना आए। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, tata, bye bye.